हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूं आपके लिए। Bihar Police में नई वैकेंसी आ चुकी है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन यहां पे जो है अभी अभी जारी की गई है। 8415 पदों पर जो है कांस्टेबल के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसे आप लोग 14 दिसंबर 2020 तक अप्लाई कर सकते हैं। यह भर्ती सभी राज्यों के लिए रखी गई है। इस वीडियो में हम आपको ए टू जेड सारी जानकारी देने वाला हूं, तो पूरा वीडियो अच्छे से देखिए। सिलेबस के बारे में, physical height A to Z पूरी जानकारी आपको जो है इस वीडियो में देने वाला हूं, तो पूरा वीडियो अच्छे से देखिए। और अभी तक आपने जो है Job India को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए। दोस्तों यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हो ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो है जारी कर दी गई है। और यहाँ पे जो है केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती, जिसे आप लोग जो है यहाँ पे नीचे देखिए, इसमें जो है Bihar Police की तरफ से भर्ती निकाली गई है। बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी है, जिसमें पुरुष एवं महिला दोनों लोग जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चौदह बारह दो हज़ार बीस, चौदह दिसंबर तक जो है आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। विज्ञापन संख्या यहाँ पे zero five oblique twenty twenty रखी गई है, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। कांस्टेबल की भर्ती जो है बिल्कुल आ चुकी है Bihar Police में। और यहाँ पे जो है आप लोग तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस से ऑनलाइन कर सकते हो। तेरह नवंबर से जो है, तेरह नवंबर को जो है यहाँ पे लिंक एक्टिवेट होने वाला है और तेरह नवंबर से जो है आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। सारी जानकारी देने वाला हूँ और लिखित परीक्षा, सिलेबस, सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इसमें क्वालिफिकेशन क्या है, तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। इसके बाद जो है आप लोगों के पास अगर आपने जो है बारहवीं पास कर रखी है तो फॉर्म को भर सकते हैं। सिपाही के पद के लिए शैक्षिक अर्हता दिनांक एक आठ दो हज़ार बीस तक जो है इंटरमीडिएट उत्तीर्ण या बिहार राज्य सरकार के मदरसा बोर्ड द्वारा अगर आपने जो है या बिहार राज्य के संस्कृत बोर्ड के द्वारा अगर आपने जो है यहाँ पे बारहवीं पास कर रखा है तो आप लोग जो है यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पे जो है जनरल कैटेगरी के लिए 18 टू 25 ईयर्स रखी गई है और यहाँ पे ओबीसी के लिए 18 टू 27 ईयर्स रखी गई है। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे 28 वर्ष रखी गई है अधिकतम एज। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे 30 वर्ष रखी गई है। तो इस तरह से जो है यहाँ पे एज लिमिट आपकी होने वाली है। चलिए देखिए अभ्यर्थियों का जो है यहाँ पे शारीरिक मापदंड देख लेते हैं। तो ऊंचाई की बात की जाए तो अनारक्षित जनरल के लिए और ओबीसी के लिए, जनरल के लिए और ओबीसी के लिए जो है एक सेंटीमीटर, ठीक है, जिसमें से ऊपर देखिए जनरल के लिए और ओबीसी के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 160 सेंटीमीटर पुरुष के लिए जो है यहाँ पे रखी गई है। नंबर थर्ड, इसमें अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए 160 सेंटीमीटर रखी गई है। तो जनरल ओबीसी के लिए जो कि पिछड़ा वर्ग है इसमें एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 160 सेंटीमीटर, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए 160 सेंटीमीटर यहाँ पे रखी गई है। और सभी वर्गों की महिलाओं के लिए न्यूनतम 155 सेंटीमीटर रखी गई है। देखिए महिलाओं के लिए जो है यहाँ पे 155 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी ही चाहिए। चलिए नेक्स्ट, सीना की बात की जाए तो यहाँ पे सिर्फ पुरुषों के लिए, जिसमें अनारक्षित सामान्य और पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए बिना फुला इक्यासी सेंटीमीटर और फुलाकर छियासी सेंटीमीटर। इसमें देखिए अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए इक्यासी सेंटीमीटर और फुलाकर छियासी सेंटीमीटर। नीचे आने पर जो है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए बिना फुलाए उन्यासी सेंटीमीटर, फुलाकर चौरासी सेंटीमीटर। और यहाँ पे जो है महिलाओं के लिए कोई भी ज़रूरत नहीं है, इनका जो है यहाँ पे वजन जो है न्यूनतम 48 किलो होना चाहिए, 48 का जो है यहाँ पे केजी इनका होना चाहिए। इनकी जो है ये वजन है ये न्यूनतम होनी चाहिए। चलिए यहाँ पे देखो नियुक्ति की प्रक्रिया तो क्या होगा, इसमें दो चरण है, का प्रथम चरण, खा यहाँ पे जो है आपका फिजिकल होगा, जिसमें हम आपको बता दें तो ये जो है बारहवीं लेवल का यहाँ पे क्वेश्चन होंगे, सौ क्वेश्चन होने वाले हैं। एक क्वेश्चन जो है यहाँ पे एक नंबर के होने वाले हैं। तो इस तरह से जो है यहाँ पे लिखित परीक्षा होगा, जिसमें आपका प्रथम का का में जो है आपका सौ अंकों का लिखित परीक्षा होगा, जो कि ऑब्जेक्टिव होगा, एम सी क्यू होगा और ओ एम आर बेस का जो है यहाँ पे आपका होने वाला है। इसके बाद देखिए सिलेबस की बात की जाए तो इसका जो ऑफिशियली सिलेबस है अगले वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, या आप लोग zero two oblique two thousand nineteen का जो है सिलेबस देख सकते हैं। लिखित परीक्षा में कम से कम थर्टी प्रतिशत जो है अंक लाना अनिवार्य है शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए, नहीं तो जो है आपको यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा। नीचे देखिए यहाँ पे जो है द्वितीय चरण की बात की जाए तो शारीरिक योग्यता दक्षता परीक्षा के लिए जो है आपका यहाँ पे नंबर वन दौड़ होगा। दौड़ जो है अधिकतम पचास नंबर का होने वाला है। अब यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि अगर जो है पाँच मिनट से कम तो आपको पचास अंक, पाँच मिनट से पाँच मिनट बीस सेकंड तक अगर लगा रहे हो तो यहाँ पे चालीस अंक दिए जाएंगे। यहाँ पे बोला गया है कि छः मिनट से अधिक समय लेने वाले पुरुष अभ्यर्थियों को क्या कर दिया जाएगा, असफल घोषित कर दिया जाएगा, याद रखिए। और यहाँ पे जो है सभी कोटि की महिलाओं के लिए जो है एक किलोमीटर की दौड़ रखी गई है और ऊपर जो है पुरुषों के लिए एक दशमलव छः किलोमीटर रखी गई है, एक दशमलव छः किलोमीटर रखी गई है।
और नीचे एक किलोमीटर रखी गई है महिलाओं के लिए, जिसमें चार मिनट से कम तो आपको पचास अंक दिए जाएंगे और चार मिनट से लेकर चार मिनट बीस सेकेंड तो आपको चालीस अंक दिए जाएंगे। पाँच मिनट से अधिक समय लेने वाली महिलाओं महिला अभ्यर्थियों को जो है यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा। तो पाँच मिनट से जो है अधिक समय नहीं लेना है, नहीं तो आपको जो है यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा। गोला फेंक जो कि अधिकतम पच्चीस नंबर का होने वाला है, इसमें जो है सोलह पाउंड का गोला न्यूनतम सोलह फीट फेंकना होगा, कम से कम सोलह फीट जो है आपको यहाँ पे फेंकना होगा। इसके लिए जो है यहाँ पे आपको पच्चीस नंबर मिलने वाले हैं। बीस फीट से ज़्यादा के लिए आपको पच्चीस अंक मिलने वाले हैं और सोलह फीट से सत्रह फीट तक अगर आप लोग यहाँ पे फेंकते हो तो आपको नौ अंक दिए जाएंगे। सोलह फीट से कम फेंकने वाले पुरुष अभ्यर्थियों को जो है यहाँ पे असफल घोषित किया जाएगा। सभी कोटि की महिलाओं के लिए यहाँ पे जो है बारह फीट बारह पाउंड का गोला होगा, जिसमें बारह फीट फेंकना होगा। अब यहाँ पे साफ साफ बोला गया कि अगर बारह फीट से कम फेंकने वाली महिला अभ्यर्थियों को जो है यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा और सोलह फीट से ज़्यादा यहाँ पे जो है उसके लिए आपको पच्चीस अंक दिए जाएंगे। नंबर थर्ड, ऊंची कूद। ऊंची कूद के लिए जो है यहाँ पे न्यूनतम ऊंचाई चार फीट रखी गई है, चार फीट जो है यहाँ पे रखी गई है। इसके लिए जो है आपको चार फीट में तेरह अंक दिए जाएंगे और पाँच फीट के लिए जो है आपको पच्चीस अंक मिलने वाले हैं। चार फीट से कम कूदने वाले पुरुष अभ्यर्थियों को यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा। तीन फीट के लिए यहाँ पे जो है देखिए तीन फीट की ऊंचाई है सभी कोटि की महिलाओं के लिए, इनके लिए जो है तीन फीट होगा और पुरुष के लिए जो ऊपर देखिए चार फीट रखी गई है। इन्होंने बोला है कि चार फीट के लिए आपको पच्चीस अंक दिए जाएंगे और तीन फीट के लिए जो है आपको यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा। याद रखिए इस तरह से जो है यहाँ पे आपकी मेरिट बनाई जाएगी और मेरिट के बेस पर जो है आपकी भर्ती होने वाली है। समान वर्ग के लिए जनरल के लिए तीन हज़ार चार सौ नवासी वैकेंसी, ई डब्ल्यू एस में आठ सौ बयालीस, अनुसूचित जाति में एक हज़ार तीन सौ सात वैकेंसी, अनुसूचित जनजाति में बयासी, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए एक हज़ार चार सौ सत्तर वैकेंसी, पिछड़ा वर्ग के लिए नौ सौ अस्सी वैकेंसी, पिछड़े वर्गों की महिला के लिए दो सौ पैंतालीस वैकेंसी, कुल मिला के आठ हज़ार चार सौ पंद्रह वैकेंसी जो है यहाँ पे रखी गई है। नीचे जो है आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे वैकेंसी मिल जाएगी। पटना में कुल छः सौ वैकेंसी है, नालंदा में दो सौ चालीस वैकेंसी, बेगूसराय में एक सौ तीस वैकेंसी। इस तरह से जो है यहाँ पे अलग अलग डिस्ट्रिक्ट है, टोटल सिक्सटी सेवन डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे जो है वैकेंसी दी गई है। तो इस तरह से आठ हज़ार चार सौ पंद्रह पदों पर यह भर्ती निकाली गई है, जिसमें पुरुष और महिला दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। तेरह नवंबर से जो है आप लोगों का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, चौदह दिसंबर तक फॉर्म को भर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए नीचे कमेंट करिए। Thank you दोस्तों, पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।